शुरू करते हैं पेपर फाइव। पेपर फाइव में हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, the quotient of the polynomial x square minus four x plus two when divided with two x minus two. हमको क्या करना है, क्वोशेंट निकालना है। और यहाँ पे polynomial कितना गिवन है हमारे पास, polynomial गिवन है x square minus four x plus two. इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, टू एक्स माइनस टू से। तो सबसे पहले हमको अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर लाना है तो सबसे पहले हमको किससे डिवाइड करना पड़ेगा, इसको इसको डिवाइड करना पड़ेगा। हमें चेक कर लेते हैं, सबसे पहले एक्स स्क्वायर को डिवाइड कर लेते हैं हम टू एक्स से, तो हमको मिलेगा यहाँ पे हाफ, क्योंकि ये टू कहीं से कैंसिल नहीं हो रहा, और एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स ये हो जाएगा हमारा एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा half of x. Half of x को अगर हम टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिलेगा एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर। और हाफ ऑफ एक्स को अगर हम माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से टू कैंसिल होके माइनस एक्स मिल जाएगा। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करके चेक कर लेते हैं, half x into minus two, correct. तो हमारा टू से ये टू कैंसिल और हमको बच गया माइनस एक्स। अब क्या करेंगे सर, अब हम साइन चेंज करेंगे और कैंसिल आउट करेंगे, तो ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, और ये कैंसिल आउट हो गया। अब माइनस फोर एक्स और प्लस एक्स, ये हो जाएगा minus three x plus two. अब ये किससे मल्टीप्लाई करेगी, हमको यहाँ पे माइनस थ्री एक्स मिले, उसके लिए हम फिर से रफ कॉलम में जाते हैं। रफ में हम लोग क्या करेंगे, माइनस थ्री एक्स को डिवाइड करेंगे टू एक्स से, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, माइनस थ्री बाई टू आ गया। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट नंबर आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू, और माइनस थ्री बाई टू को हम कैंसिल करेंगे टू टू से, तो ये माइनस थ्री एक्स आ गया यहाँ पे। और माइनस थ्री बाई टू को जब हम माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और हमारे पास यहाँ आंसर कितना बच जाएगा, प्लस का थ्री। सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो सब्ट्रैक्शन करने पे ये हो जाएगा प्लस का, ये हो जाएगा माइनस का, ये कैंसिल, ये आ गया माइनस वन। तो रिमाइंडर है माइनस वन और क्वोशेंट है half x minus three by two, जो कि है ऑप्शन बी में। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है the remainder of the polynomial. तो रिमाइंडर हमारा यहाँ पे कितना आ रहा था, माइनस वन। हमने कहीं पे माइनस का साइन का मिस्टेक किया है शायद, चेक कर लेते हैं एक बार फिर से। तो माइनस थ्री बाई टू को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू से, तो ये टू से टू कैंसिल, ये मिल जाएगा हमको प्लस का थ्री, और जब साइन करोगे कैंसिल तो ये हो जाएगा minus one. So correct answer है माइनस वन किसका, क्वेश्चन नंबर टू का। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा सेम है क्वेश्चन नंबर वन का, बस ओनली रिमाइंडर पूछा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा माइनस वन, ऑप्शन डी। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, अगर कहीं मिस्टेक तो हमने तो नहीं किया। तो यहाँ पे ये प्लस टू है और ये प्लस थ्री है, और जब माइनस करेंगे, यस, टू माइनस थ्री हमारा कितना आ गया, माइनस वन। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है the quotient of the polynomial when divided with this. तो हमें क्या करना है, फिर से इसको डिवाइड कर देते हैं हम।
Two x square minus three x plus five, इससे डिवाइड करना है टू एक्स माइनस वन से। तो यहाँ टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ टू एक्स है, तो आपको सिंपली इसको एक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो एक्स से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और एक्स को ये हो जाएगा माइनस एक्स, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ये आ जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये कैंसिल हो गया, minus three x plus x कितना हो गया minus two x plus five. अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे माइनस टू एक्स है और ये टू एक्स है तो माइनस वन से ही मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो माइनस वन से आ जाएगा माइनस टू एक्स और माइनस माइनस प्लस वन। जब सब्ट्रैक्ट करेंगे हम तो सब्ट्रैक्शन में ये हमारा हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस, तो पीछे आंसर आ गया फोर और हमारा क्वोशेंट कितना आ गया एक्स माइनस वन, जो कि है ऑप्शन बी, और रिमाइंडर कितना है फोर। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन रिमाइंडर पूछ रहा है, यस अगला प्रश्न है रिमाइंडर। तो अगला क्वेश्चन में रिमाइंडर कितना है फोर। हमारा पिछले क्वेश्चन का सेम क्वेश्चन है, अगर आप क्वोशेंट और रिमाइंडर देखो तो अगले क्वेश्चन नंबर फोर का सेम क्वेश्चन है, डिविडेंड और डिवाइजर। तो रिमाइंडर हमको फोर मिला है, तो हम इसको सॉल्व किए बिना यहाँ पे फोर्थ पे लिख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन ए। बढ़ते हैं फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है the quotient of the polynomial. फिर से हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा three x square minus two x और प्लस फाइव। किससे डिवाइड करना है आपको थ्री एक्स माइनस वन से। सो जब थ्री एक्स है इधर फ्रंट में तो हमको इसको किससे डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना है एक्स से। एक्स इंटू थ्री एक्स ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और एक्स और माइनस एक्स ये माइनस एक्स हो गया, तो माइनस और ये हो गया प्लस कैंसल्ड, कितना बच गया माइनस एक्स प्लस फाइव। अब यहाँ माइनस एक्स है वहाँ थ्री एक्स है, तो हम क्या करें डिवाइड करके चेक कर लेते हैं। तो minus x divided by three x ये आ जाएगा माइनस वन बाई थ्री। तो हमको किससे मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे माइनस वन बाई थ्री से। Minus one by three when multiplied with three x हमको क्या मिल जाएगा, हमको मिल जाएगा माइनस का एक्स, और माइनस वन बाई थ्री ये हो जाएगा प्लस कितना आ गया वन बाई थ्री। तो हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस, ये कैंसिल हो गया। और five minus three, five minus one by three rough में देख लेते हैं, फाइव थ्री ज़ा fifteen, fifteen minus one fourteen by three, तो हमारा रिमाइंडर आ गया फोर्टीन बाई थ्री और क्वोशेंट आ गया x minus one by three. तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी। और आंसर रिमाइंडर कितना है फोर्टीन बाई थ्री। देख लेते हैं क्या सेम क्वेश्चन है अगला, देख लेते हैं। हाँ अगला भी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सेम है, यहाँ पे रिमाइंडर पूछा है तो फोर्टीन बाई थ्री हमको मिला है करेक्ट आंसर। ठीक है, ये पेपर फाइव है। ठीक है, तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो पेपर वन वापस देख लेना। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया हमारा यहाँ पे पेपर फाइव का। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है the quotient of the polynomial. तो फिर से एक बार डिवाइड कर लेते हैं यहाँ पे जल्दी से। तो ये हो जाएगा हमारा six x square minus eight x plus two, और जब आप इसको थ्री एक्स माइनस वन से डिवाइड करोगे तो यहाँ सबसे पहले आ जाएगा टू एक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स। सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, माइनस ये हो जाएगा प्लस, ये cancelled, minus eight plus two minus six x plus two, तो ये हो जाएगा हमारे यहाँ पे माइनस सिक्स, ओके नहीं माइनस सिक्स कैसे आएगा, सॉरी यहाँ पे ये आएगा minus two, because minus two three ज़ा six, so minus six x and minus minus plus two, subtract कर देते हैं, प्लस माइनस ये कैंसिल हो गया और ये आ गया, ये भी कैंसिल हो गया zero, two x minus two, option B correct है सेवन्थ का भी। और एट्थ अगर इसी पे बेस्ड है तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए जीरो। हमने अभी डिवाइड करके चेक किया, चेक कर लेते हैं डिविडेंड और डिवाइजर, हाँ सेम है क्वेश्चन नंबर एट का। ये हमारा पेपर फाइव है, क्वेश्चन नंबर एट। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोल रहा है the quotient of the polynomial, हमको फिर से क्वोशेंट निकालना है तो देख लेते हैं यहाँ पे लॉन्ग डिवीजन मेथड में eight x square minus six x plus four, इसको डिवाइड किससे करना है आपको, टू एक्स माइनस टू से, ठीक है। हमको एट एक्स स्क्वायर चाहिए तो यहाँ पे फोर एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर टू ज़ा एट एक्स स्क्वायर, फोर टू ज़ा एट माइनस एट एक्स, सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये कैंसिल, एट माइनस सिक्स कितना आ गया टू एक्स, और यहाँ कितना हो गया प्लस फोर। अब क्या करेंगे, हमको यहाँ टू एक्स चाहिए और वहाँ ऑलरेडी टू एक्स है तो यहाँ पे प्लस वन लिख लेते हैं, तो यहाँ पे प्लस वन करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स और वन ये हो जाएगा minus two, minus plus cancel, four plus two कितना आ गया six, so four x plus one हमारा क्वोशेंट आ गया, वो है ऑप्शन सी। रिमाइंडर देखते हैं क्या ये इसी पे बेस्ड है फिर से, तो यस ये इसी पे बेस्ड है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे। रिमाइंडर कितना आया हमारा सिक्स, सो करेक्ट आंसर है टेंथ का ऑप्शन बी। यहाँ आपका प्रैक्टिस पेपर फाइव कंप्लीट हो गया है।